मानव जीवन को सार्थक बनाएं। मानव जीवन भगवान का दिया हुआ अनुपम वरदान है। अगणित योनियों में भ्रमण करने के पश्चात मिलता है। दुरुपयोग करने पर यह छिन जाता है और फिर निम्न योनियों में भ्रमण करने के लिए चिरकाल तक अधोगति में रहना पड़ता है। जो सुविधाएं इस शरीर में प्राप्त हैं वे अन्य किसी शरीर में नहीं। जो अवसर अन्य किसी जीवधारी को प्राप्त न हो उसे मनुष्य को प्रदान करते हुए भगवान ने कुछ विशेष उत्तरदायित्व भी इसे सौंपे हैं। उचित यही है कि वो उनकी अवहेलना न करे। पेट पालने और सुख चैन के साधन जुटाने की सुविधा एवं प्रतिभा तो पशु पक्षियों को भी प्राप्त है। मनुष्य की विशेषता यह है कि विवेकवान, संयमी, सद्गुणी और उदार बने। अपना आत्मिक स्तर ऊंचा उठाते हुए अपूर्णता से पूर्णता की ओर चले। इस दिशा में जितनी प्रगति होगी उतना ही उसका जीवन सार्थक माना जाएगा। आत्मिक विभूतियों की अभिवृद्धि इस बात पर निर्भर है कि वो दूसरों के साथ कितना उदार व्यवहार करता है। आत्मिक सद्गुणों में आत्मसंयम और परोपकार ये दो ही प्रधान हैं। जो इन दोनों की उपलब्धि में जितना अधिक निरत है, समझना चाहिए वो उतना ही अधिक मानव जीवन के महत्व को समझकर और उसे प्राप्त करने में आगे बढ़ा है। ये भावना मनुष्य को सन्मार्गगामी बनाती है और उसकी आंतरिक शक्तियों को विकसित कर पारमार्थिक लक्ष्य की ओर अग्रसर करती है। AkhandJyoti, जुलाई 1965, पृष्ठ 1।
अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल RishiChintan को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। धन्यवाद।